सलमान खान के TV reality show Bigg Boss 15 को लोग काफ़ी पसंद कर रहे हैं। हाल ही में शो में काफ़ी कुछ देखने को मिला है। Bigg Boss के Weekend Ka Vaar Episode में फैंस को ज़बरदस्त शौक लगा। शो की मजबूत कंटेस्टेंट मानी जा रही Miesha Iyer सलमान खान के शो से बाहर हो गई हैं। शो की Eviction प्रक्रिया में सलमान खान ने Miesha Iyer का नाम लिया। माइशा की Eviction को सुनकर उनके बॉयफ्रेंड और Bigg Boss 15 के कंटेस्टेंट ईशान सहगल फूट फूट कर रोने लगे। माइशा ने ईशान को गले लगाया और किस किया। माइशा ने कहा कि अगर वो घर से बाहर नहीं होती तो ईशान को घर से बाहर किया जाता। माइशा के बाहर होने पर ईशान काफ़ी रोए। माइशा के बाहर होने के बाद अब Elimination की तलवार सिम्बा नागपाल, उमर रियाज, ईशान सहगल और अफसाना खान पर लटकी हुई है। इस खास Episode का नाम दिवाली स्पेशल वीक रखा गया है। इस खास वीक में दो कंटेस्टेंट की वाइल्ड कार्ड एंट्री भी हुई है। शो में नेहा भसीन और राकेश बापट को बतौर वाइल्ड कार्ड कंटेस्टेंट प्रवेश दिलाया गया है। राकेश बापट ने गोरिल्ला के ड्रेस में एंट्री ली और घर में जाते ही सबसे पहले समिता को किस किया। इसे देखकर हर कोई तालियां बजाने लगा। तो वहीं खुद Shamita Shetty भी खुशी से झूम उठी। तो वहीं दूसरी तरफ नेहा भसीन के आने पर प्रतीक सहजपाल भी खुश होते हैं। हालांकि नेहा प्रतीक से दूरी बना लेती हैं। राकेश के घर में आने से समिता काफ़ी मजबूत हुई हैं। दोनों की जोड़ी ने Bigg Boss ओटीटी में काफ़ी धमाल मचाया था। वैसे Miesha Iyer के Elimination को लेकर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट के माध्यम से जरूर बताएं।